अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए. और करेंशा लो कको ये वादार आपको ये वादार् हिपिता आपको ये जरूर क म्ते आपको है। घ्ल्स मते अर्णा स्वक्त्रा भेजिए ईादा। झाल कर दो सर दिल Two जर दम्हें तर कर दो haste पुे गिनध कर दो र मने हम इस झुछ कर दो जारं गымन थमाद 16 कर दोgovern्द आरolt पाइब फड़िट हैं जाइब जाइब्स दिता है यृज़ ब कर दो, आ दोग, न दो उन जाइब, पाइब, नाइब, जिस वर मिलेगें ख़िटा नाइब, जमता, जाइब, ये याइब, जिस वाइब, जिससे रिए एाईब बना, ये लगकावदाओ, न भाइब, जिससे हुआ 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 है करो यार बहुत हो गया चलो राजा बीच पर चलते हैं समंदर के किनारे फोटोग्राफ्स लेते हैं नहीं मुझे बीच विच बनने ही जाना है क्यों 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 अरे यार एक बीवाना पागल है एक बरस से मेरे पीछे पड़ा है मैं जब भी बॉंबी के फ्लैट लेकर यहां आती हूं वो कहीं न कहीं आकर मेरे सामने टक्रा जाता है कभी रेस्टराट में कभी बुक्शॉप में और कभी समंदर के किनारे बस यही जगह सेफ है Oh Miss मारी बारा महीने लाइन मारी फिर भी लगान नंबर जैन्भरी में शुरू किया था आ गया डिसेंबर मेरा फिर भी लगान नंबर माहीजने मोण चैन फैब और मार्स तलक उन मुलकर भी में देखा चैन फैब और मार्स तलक कोन मुलकर भी मा देखा एपडियेल से में तलक मेंने तेरा रस्ता देखा जुन जुलाई लाए जुदाई वोई आगस्ट में रस्वाई सेप्टेंबर अक्टूबर पीता तुझे दयान आई अरे तुझे दयान आई मेरी हालत देख के मुझ पे मेरी हालत देख के मुझ पे हसने लगा नवेंबर जैन्बरी में शुर किया था आगया डिसेंबर मेरा फिर भी लगान नंबर जाना तो दिल ने सब्र कर लिया जाना बारा महीने तक तो दिल ने सबर कर लिया जाना आन करोगी अब तुम तो मर जाएगा दिवाना बिगल जाओ अब तो पत्थर की देवी तुमाल मेरा कहना आज बहुत मुश्किल है अकेला लोट के धर को जाना मेरे दिल का कमरा खाली है तू आजा इसके अंदर जैन्बरी में शुरू किया था आगया डिसंबर मेरा फिर भी लगान नंबर तुम मेरा तुम मेरा बागे आजा आजा भी विरब रागे विर सिप्सक्वाट इन्हें प्यार हुआ है हमसे आज की ताजा खबर है सब शकल लंगूर की बस दुंगी कसर है चल फूट नहीं तो पुलिस बुला के करवा दूंगी अंदर मेरे दिल में मेरे दिल में मेरे दिल में कर गई पंचल कि शाम बेटे नर्यन को शादी की बहुत बहुत बढ़ाई देना है और उसके दिलन को मेरी तरफ से छोटा साथ तोफ़ा देना है जी डेडिक है नो सेंकर की तेरो बेटा तुस्या दोस्त ना होता है तो उसका डॉक्तर बनना नामुम्किन था फिर वही बोरिंग बात अरे भाई मैं तो चाहता हूं कि मेरी बेटी कि दिश्चि रुक्मनी की और शाम की शादी पक्की कर दें और इसे साल भ्याभी रचा दें हांधा यह जगनाथ शाम नरेन की शादी से वापस आ जाए यह शुबकां भी कर देते हैं वादा हाँ वादा है कर दो कर दो एक लिख पानी पी एक लिख पानी पी में एक लिख पानी पी करने को तो आप मेरे लिए बहुत कुछ कर सकती है सिलाल अगर आप मेरे लिए एक गरम चाय आपक शेट तो ऐसा लगता ऑजिसें किसी अच्छार नहीं कर रहा हूं मैं किसी रेल्वेश प्लेट्पपर खड़ा हूं तो कॉफिस और काफी साथ तो इंटिलेक्ट्टन स्वित तानी कशली बेलिए इस जाद दुर्भा प्राइं का ओश्यूट को अज़ा है वह भाख फो फटो बच्चे मिते हैं इस एस बाख आए देखियों अब आप मुझे साओननी ही कुछ पिला यह पिला नहीं है तो तो नहीं है धिसा लिए नहीं है शो सर यह मिल्क सर अंग्रेजी भाचा में यही तो गड़वड़ा है जी सर आपने कहा ना यह मिल्क सर यह दूद मेरा नहीं है मेरे लिए है इसकूज में मिल्क यह सर इस वक्त हम धर्ती से हजारों फूट उपर आस्मान में उड़ रहे हैं सितारों के पास से गुजर रहे हैं ऐसे में कोई जोतिश यानि एस्ट्रालोजी की मैगजिन होगी जो मुझे मेरे सितारों का हल बता सके है इस वक्त आप हवा में उड़ रहे हैं जोतिश और सितारों वाली किताबे तो आपको कभी मिलेंगी जब आप जमीन पर उत्रेंगे आइसी ओके साथ बात है वई समझ गया अरे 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 सुने सुने दर्स्ती पर उतरते ही मुझे अपने सितारों का हल मालूम हो गया अर देखे न जोतिश विद्धिया पर कितनी सही है लिखा है कि कल जिस हसीना से मुलागात हुई थी अज फिर फिर मुलागात होगी और देखे है हो गयी जी हाँ चलिए इसी बात पर रेस्रॉंट में यकप चाय हो जाए जी ने, जी ने रेस्रॉंट में बैट कर चाय पिने से ऐसा लगेगा कि हम रेस्रॉंट में नहीं किसी रेल्डे प्लाटफॉर्म पर बैटकर चाय पी रहे हैं मारी एक गुली चाय को कॉफी पीते हैं ना ना कॉफी तो सफ इंटलेक्ट्ट पीते हैं तो फिर कोई सब्सक्राइब लिमका जूस यह सब तो सिफ बच्चे पीते हैं और माफ किजीगा मुझे दूद पीने की आ सब्सक्राइब करते हैं रेसरांट में बैठकर आप मेरा नाम पूछेंगे क्या है कि बाच्चित आगे बढ़ाने के लिए नाम का जाना बहुत जरूरी है ना नाम जानने के बाद आप मुझे यह पूछेंगे कि मैडम आपका किसी के साथ इश्क तो नहीं चल रहा है उसक क्या है कि फैमली प्लैनिंग का जमाना आप तो पुरी जोतिशी है सब कर समझ गई शाच आप अपना रास्ता ना पिये वर्ना अरे वर्ना क्या कल तो हवाई जहास में कितने प्राइस मुझकराना मेरी ड्यूटी है वहां मुझकराने के लिए मुझे पैसे मिलते हैं समझा नो गेत लॉस्ट गेत लॉस्ट बात है पर अपन भी छोड़ने वाले नहीं अरे यार ये और यहां कैसे हो गया यह तो दक्र शांद है इनकी जिक्री दोस्त है तुमारे पत्री का दी जहां यह बड़ा चालू हो पता है अवचाह से मेरे पीछह पड़ गाया रूजभ शु पासरे की असी इस बता यार कि टोक्तश कbew कहीं से लगता है कई जैप ममस्ति तो आप तोसी को हाथा हिए हाथ है क्म多 है यह यह हए ती। हुश कर दो कर दो कर दो बाभी, आपके सापने हाद जोड़ू, आपके पाओं पड़ू, अपना सर फोड़ू, क्या करूँ? क्या हुआ? अपनी जेली से मेरा चकर चला दिजी ना, घास भी निडाल दी रादा बहुत अच्छी लटकी है रादा बहुत अच्छी लगी है, तो क्या मैं बुरा हूँ हूँ, वैसे भावी, रादा शाम की जोड़ी बहुत अच्छी लगेगी अरे हिम्मत है तो उसके साथ जाके नाच और फिर अपना चकर चला, जाकर नाच हो बिल्कुल, चकर चल जाएगा जूरूर, तो फिर मैं चला, जै माता दे रादा जी, मेरा दिल आपके साथ नाचने को कर रहा है, जी, जी, अहां रादा जी, क्यों नहीं, हो जाएगा जी, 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 जाएगा जी, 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 जाएगा जी, जाएगा जी, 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 जाएगा आपकी खुब्सूरत जिंदगी में चारचान लग जाएगे अच्छा, हो कैसे प्राइवेट, इदर आओ तो फिर चले मेरे होटल होटल नहीं, मेरे घर चलते है तुम्हारे घर क्यों? और जल्दी करो अरे प्राइवेट बाद सुनते ही तुम्हें मुझे भी जल्दी लगी नहीं बाबा, जल्दी इसलिए कि शाम भी हो रही है और वो देखो बारिश कासार भी नदर आ रहे है लेकिन जाने से पहले मुझे तुमसे एक प्राइवेट बात करनी है करनी नहीं, कहनी है कहनी नहीं, करनी है क्या? क्या? आणा वह जो को जो भसी करें आणा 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 एक्तम भीग गया ना चलो कप्रे बदल ने देखें मुझे क्या अपनी साडी पेनाओगी साडी नहीं मेरे अलूंगे कुछता जल्दी से बतलो आई बापले, बहुत ठंड लग रही है अरे बाप, लंगी कुर्ते में बहुत अच्छ लग रहे हैं जनाब मगर आप तो मुझे बिना लंगी कुर्ते के भी बहुत अच्छ लगती है क्या मतलब? मेरा मतलब है किm骑 dough's. कलवार में, commissions me, nighti में иться designer यह नहीं बाबा ना क्यों कभी कभी एक छोटी सी गलती भी जिंदेगी मर के लिए गुना बन जाती है क्या हुआ सर्दी हो गई धरू ए कहां जा रही हो दवा नाने अरे सर्दी की दवा तो तुम ही हो पापा कहते थी जद सर्दी हो जाए तो यह दवा पियो यह तो प्रेल के कौने unkenर सर्दी जारू और टाल यह नो काई कहते देजा नि to यह रिदक आखिए तो में जारे यह दूसक्ट को तुम्हें भीन सर्दी हों जो गी M immisus नहीं दवा है मैंने केता तुमारे पापा केते थे नगल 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 शग़ेला दोल भूत कूलो तो बलूइगा मेठ का नल मत क्वानिगा पापा की दवाब बहुत अच्छी है बहुत अच्छी आँ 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 हलका हलका सुरूर है तुन्हें जामलबों से पिला दिया मुझे एक शरावी बना दिया मुझे एक शरावी बना दिया ये जो हम दोनों में सुरूर है ये जो हम दोनों में सुरूर है ये सब सावन का पुसूर है कुछ ठाने खटाने पिला दिया कुछ तेरी नजर ने खिला दिया हर मुझे शरावी बना दिया हर मुझे शरावी बना दिया हर दिया हर मुझे जरावी बना दिया मुझे तेरी बना दिया हर दिया दिया मुझे खिला कर दिया तू जूमती बोटल लगती है तू जूमती बोटल लगती है पूरा में खाना लगती है मुझे और नशा चड़ जाता है जब तू ना गिनसी चलती है मुझे और नशा चड़ जाता है तू पी कर जूट बोलता है तू दे कर जूट बोलता है तुझे काला कवा खाटे घर तुझे काला कवा काते जा है अब कवा काटेया सांप डसे तुन्हें प्यार का जहर पिला दिया मुझे एक शराबे बना दिया मुझे एक शराबे बना दिया अच्छा तो कुछ कुछ ऐसी लगती है मुझे रेखा जैसी दिखती है मुझे बहुत चड़ गई है शायद डूट अवल रोल में लगती है मुझे दो दो रेखा दिखती है मुझे दो दो रेखा दिखती है जूट कहीं का तूपी गर जूट बोलता है तुझे काला कवा काटे गार तुझे काला कवा काटे गार अब कवा काटे ये साप डसे तुने प्यार का जहर पिला दिया मुझे एक शराबी बना दिया ये जो हलका हलका सुरूर है ये सब सावन का कुसूर है नहीं नहीं तो ये तेरे नजर ना कुसूर है तुने चाम लबों से पिला दिया हम दोने को शराबी बना दिया हम दोने को शराबी बना दिया हम दोने को शराबी बना दिया हम दोने को शराबी तुने को शराबी ये मुझे ये नहीं जो हाले हाले यजयर हाले outta हाभा एख्ज़शन काईब जो बन्दे यजयर व्हाव हलो बट्र शामया उट मैं नेक्स ब्लेट पकड़ के भूमे आ रहा हूँ जिया क्या बात है शाम जगनात अंकल और पपा का एक्सरेंड हो गया जगनात अंकल की देथ हो गई पपा बहुत सीरत है मुझे आज ही भूमे जाना होगा चलो डेडी मेरे दोस्ट जगनात जिनके हमारे उपर बहुत ऐसानात है इस तुद्या से चले वे उनको दिया हुआ वचन तुम्हें पुरा करना होगा कैसा वचन डेडी जगनात की बेटी रुपमीडे का हाथ तुम्हारे हाथ में सौपने का वचन बेटा क्या मेरी हाथ में मेरी अंतिम सास निकलने से पहले मेरी आखों के साबने तुम्हें रुपमीड को अपनी पत्नी स्विकार करना होगा डॉक्टर शाल मेरे समारे पिता जी के चहने पर मैरे जुरेजिस्टार को यहां पर ही बुला लिया है वह आ गए है लेकिन डेड़ी मैं पेटा पेटा मैं तरे हाथ चुड़ता हूँ मेरे वचर की लाज रख ले डेड़ी आवर मेरे बुला आवर्म बगाँ आवर्म लेड़ी स्विकार आवर्म कर दो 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 कर हेलो दॉक्टर शाम है जी नहीं वो तो मदरास गए है मेडिकल कॉन्फिरेंस में देखिए उनके ड्यारी का एक्सिदेंट हो गया था अब उनकी तबीद कैसी है एक्सिदेंट के दूसरी दिन ही उनके पिताजी का स्वरकवास हो गया आप कुन बोल रही है जी मैं डॉक्टर शाम की पतनी बोल रही है उनके लिए कोई मेसीर जी जी नहीं वकीर साथ आपकी फाइल और हमारी फीज रात को रात को नहीं अभी नहीं अभी अरे राधा जी आप इतने दिन कहा गायब हो गए थी चला चलो भाई अब आप दोनों सहलियां जम के बाते करो तो रमा जी तो फीज तो फीज तो फैर कोई बात नहीं कल मैं डबल फीज वसूल कर लोगा अरे क्या बताओं दिन जानी के राते सोने की मुझे मालम नहीं था शादी के बाद जिंदेगे की खुब्सूरत हो जाती है अच्छा फर तो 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 इशारी में भी चार चांद लग गया होंगे क्यों बिल्कुल ने एक तासा शे सुन सुना मेरे मनने के बाद मेरे जलाने से पहले मेरा दिल निकाल लेना कहीं ऐसा नहों फूप ही चल जाएं जो मेरे दिल में रहते हैं वाह बहुत अच्छे रमा अब तो हमारा मिलना कभी-कभी होगा क्यों मैंने नौकरी छोड़ दिया है मैंने चंडिगर भी छोड़ दिया है आजकल मैं कश्मीर में रहती हूं कश्मीर में यह सब पचानत कैसे बदल गया अरे हां एक बात या दाही राधा क्या वो तेरा आशिक था न डॉक्र शाम उसकी शादी हो गएगी अच्छा अच्छा इतना चोटा सा अच्छा क्या बात है राधा सब खेरे तो है राधा अच्छा हम भूल गैरे हर बात मगर तेरा प्यार नहीं भूले हम भूल गैरे हर बात मगर तेरा प्यार नहीं भूले क्या क्या हो दिल के सार्ट क्या क्या हुआ दिल के साथ, मगर तेरा प्यार नहीं भूले हम भूल गएर हर बाद, मगर तेरा प्यार नहीं भूले दुनिया से शिकायत क्या करते, जब तोने हमें समझा ही नहीं दुनिया से शिकायत क्या करते, जब तुने हमें समझा ही नहीं वेरों को भला क्या समझाते, जब अपनोंने समझा ही नहीं तुने छोड दियर में रहा, तुने छोड दियर में रहा बजर तेरा प्यार में ही भूले क्या क्या हूँ दिल के साथ मगर तिरा प्यार ने भूले हम भूल गर हर पार मगर तिरा प्यार ने भूले कि रिफ़ you कि बार प्यार ने ख़िए कि इन numa असमें खाकर हादे तोड़े हम पिर भी तुझे ना भूल सके असमें खाकर वादे तोड़े हम पिर भी तुझे ना भूल सके जूले कमरे बाओं में मगर हम भी तेरे ना जूल सके सावन में जले दिन रा मगर तेरो प्यार नहीं भूले क्या क्या हुआ दिल के साथ मगर तेरो प्यार नहीं भूले हम भूले जयरे हरमा मजर पिर प्यार नहीं हम भूले जयरे हरमा मजर पिर प्यार नहीं अधिश्टाना करें तर्ष फॉल्य लाइन अफ्ट्री ठीके तुम सुमाल लेना आपके शीनगर के दौनों टिकेट कंपर्म हो गया है और पहल गाओं में होटल रिजरवेशन भी हो गया है मैंने दौक्टर भंडारी को समझा दिया है कोई भी एमर्जनसी हो मुझे फ़न फ़न कर देना है यस सर्ट के श्याम अब नाइस वाली डिवित भादी थैंक यू बाबाए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर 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 आपका आपका आम है बेटे अरे यह तो बहुत अच्छा नाम है क्या समझे ममी बाड़ी बुनाती है अरे यह तो बहुत अच्छा नाम ही आप तो बिल्कुल डॉली लगते हैं मिस्डिपिंटी आप बिल्कुल हमारे पापा जैसे लगते हैं अच्छा आपके पापा जैसे हैं हाँ पापा जैसे हैं क्यों जी कुछ दाल में काला तो नहीं है अपने घर आएन आंकर मैं आपको अपने पापा के उसक्री दिखाती हूं आएना मिस डिपिंथी अभी तो हमें जाना है क्यों ? अरे बच्ची कह रहे तो हो आये ना जी डॉली ? कहा है आपका घर ? सामने आच्छा ठीक है, तो चलते हैं, आईए, आप हो आईए, मैं सामने की दुकान से कुछ मैगजिन्स खरिद लेती हूँ ओके, चलिए मिस्स डिपन्ती, चलिए वोरी मेरे पापा के सब्सक्रीर और अंसर, वोरी मेरी ममी के सब्सक्रीर आये नांकर, आये है ना बिल्कुल आप जैसी कहीं आप भी तुम मेरे पापा नहीं अंकर बोलियन अंकर, प्लीज बेटी, हम तुमारे पापा जैसे अंकर है तुमारी मम्मी का है? काम पे गई है अंकर, मैंने आपका नाम ही नहीं पूछा क्या है आपका नाम? हमारा नाम शाम है बिटी शाम? बिल्कुल मेरे पापा जैसे नाम ममी कहती थी, पापा एक बाद चले गए फिर वापस ही नहीं आया पापा लोग बहुत गंदे होता है है नांकर? हाँ बिटे, शायद जब मैं साब बोलती तो ममी मिझे बहुत डाच्टी है अच्छा? हाँ, मिझे ममी बहुत अच्छी है मिझे बहुत चार करती है बस पापा लोग देती अच्छा बेटे अब हम चलते हैं फिर मिलने आएंगे आओगे नांकर? हाँ बेटा चुनिये मैं आपको छोड़ाती आयो बाइ बाइ आंकर बाइ बाइ आंकर बाइ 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 आंकर बाइ बाइ आंकर बाई बाई आंटी बाई डॉली देखाए तशी तुम्हारी तो नहीं है बच्चे भी खूब हो तिरे चलो मम ममी मालूम है आज कि पेल और मुझे पापा जैसे उंकल मिले थे पापा जैसे? यहाँ देखो डॉली कोई भी उंकल इस दुनिया में तुम्हारी पापा जैसे नहीए हो सकते समझी नए कि ममी वह सच्छ मश्च पापा जैसे थे और उनका नाम भी था शाम फिर मैं उनको घर पे लाई आपकी और पापा की फोटो दिखाई फिर उन्होंने मुझे बहुत च्यार किया आपकी तरे मम्मी मम्मी मुझे भूख लगिये खाना दो ना अभी दिद्म कहीं आपकी तुमेरे पापा नहीं अंकल बोलें अंकल प्लीज मम्मी वह सचमश पापा जैसे थे और उनका नाम भी था शाम लेकिन मम्मी बहुत अच्छी है मुझे बहुत च्यार करते बस पापा नहीं लाते थे कहा है कहा है मुझ लू अपना लूँ लूगा झाल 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 कर दो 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 कर बादा कहा थे आप जमाने के बाद आए है मेरे शबाब ने जाने के बाद आए है कहा थे आप जमाने के बाद आए है मेरे हुजूर बता मेरी मता क्या है मेरे हुजूर बता मेरी मता क्या है भरी बहार के जाने के बाद आए है मेरे शबाब ने जाने के बाद आए है कहा थे आप जमाने के बाद आए है कहा पुम सेर्थ कहाने के बाद आए है किराना चाट, तलक सेह, हमें गिराते ते, गिराना था चाट, तलक से, हमें गिराते ते, नजर से हम को गिराने के बाद आये है, मेरे शबाब के जाने के बाद आये है, पहाँ थे आप जमाने के बाद आये है, वो दिन के प्यार में तट्या कुचार दे हमें, गुजन के प्यार में तट्या कुचार दे हमें, हरे तुखाब जलाने के बाद आये है, मेरे शबाब के जाने के बाद आये है, कहाँ थे आप जमाने के बाद आये है, कहाँ थे आप जमाने के बाद आये है, राधा, समझ में नहीं आ था, कहाँ से शुरू करो, तुम्हारे वहाँ से लटने के बाद, जिंदगी में कैसा मोड़ाया, के? हाँ, मैंने मालूम किया था, तुम्हारे ड्याडी का एक्सिरेंट में स्वर्ग्वास होगी, और फिर तुम्हारी शादी होगी, शादी मुबारक हो शाम, राधा, मैं तुमसे कोई शिकायत तो नहीं कर रही हूँ, शिकायतों के जवाब तो आदमी दे लेता है राधा, लेकिन जाँ शिकायते नहों, वहाँ बेना पुछे ही सब कुछ बताना पड़ता है, मैं उसी वक्त तुम्हे सब कुछ बताना चाहता था, मैं चंदीगर भी गया, तुमसे मिलने, तुम्हें बताने, लेकिन वहाँ जाकर पता चला, कि तुम वह घर और चंदीगर छोड़कर कहीं चली गई हो, वीबिंती मेरी कौक मीती शाम, उसे जनम लेना था, मैंने इंडियन एरलैंस में भी पता किया, मालूम हुआ, तुमने रिजन कर दिया, मां भी तुम्हारा कोई अगला पता नहीं मिला, मिलता भी कैसे, मुझे खुद अपना अगला पता मालूम नहीं था, टॉले मेरे पेट में थी, मेरे लिए रिजन करने के अलावा और कोई चारा नहीं था शाम, खैर, मेरी छोड़, आपने सुना, तुम कैसे हो, तुमारी पत्नी कैसी है, सच बोलना आसान तो नहीं है, लेकिन रधा, मेरी पत्नी बहुत अच्छी है, मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, इतना बड़ा सच, तुम्हें बोल सकते हो, शाम, यही तुम्हारी महानता है, लेकिन मेरे दिल पर सबसे बड़ा पोच्छी ही यह रादा, कि मेरी वज़े से, तुम्हारी जिन्दी की गरूप निगड़ गया, तुम्हारी खुश्यां चीन गई, नहीं शाम, मैं बहुत खुश हूँ, डॉली के साथ, मैं बहुत खुश हूँ, फिर भी रादा, मैं तुम्हारी लिए, डॉली के लिए, सब कुछ कर सकता हूँ, सबसे बड़ा दान तो तुमने मुझे दे दिया है, शाम, अब डॉली ही मेरी जिन्दगी की सबसे कहिंती दरोवर, लेकिन रादा, शाम, जो पेर पीछे छुट के है न, उनकी चाय के लिए कोई लोटा नहीं करता, तुम चिंता मत करो, शाम, मेरी जिंदगी में बहुत खानी चाया है, जोले की चाया, वो चाय भी तु तुम्हे ने दिये, दिये, देखे, मैं एक स्टूडेंट ही हूँ, मैं कुछ ऐसी औरतों के बारे में जानकारियां हासिल कर रही है, जिन्हें हाला, समाज और इस दुनिया ने सारे दुख सहने पर मजबूर कर दिया है, तो मैं आपके क्या मदद कर सकती हूँ, जी बहुत कुछ, मुझे पता चला कि आपने भी अपनी जिंदगी में अकेले बहुत संगर्ष किया है, संगर्ष, कैसा है संगर्ष, यह है कि कोई इंसान आपके जिंदगी में था और वो कहीं चला गया, और आप दोनों मादी अब अकेली रहती हूँ, तो इसमें बताने को क्या है, जिंदगी के बहुत से रूप होते हैं, और देखिए मैं अख़बारों और जनलिस के चकर्मन मैं तो सिर्फ इतना ही जाना चाहती हूँ, कि जब औरत की जिंदगी में ट्राजडी होती है, तो कुसरवार मर्द है या उरत, समाज है या हालात, या कुछ और, अच्छा चली पूछे, क्या पूछना चाहती हैं, यही कि आपके जिंदगी में जो इंसान आया, वो कौन थ और क्या वज़ा है, आज वो इंसान आपके जिंदगी में नहीं है, वो एक छोटी सी कहानी है, आप आये, बठे, मैं आपके लिए चाहलाती हूँ, उसके बाद मैं चंडीगर छोड़कर स्रेनगर आ गए, वहां एक ट्रैवलिंग एजनसी में मुझे नौपरी में गए, व मुझे शाम से कोई शिकायत नहीं है, मैं डॉली के साथ बहुत खुश हूँ, तुम्हारी कहाली सुनकर, मेरी भीतर के औरत जाग पड़ी है, मुझे तुम जैसे कमजोर औरत पर गुसा रहा है, तुम जैसे औरती, मर्दों को खुली खिलवार का वुका देती है, बिना शा शादी से पहले हो, या शादी के बाद में उसे हवस का गंदा नाम में दिया जा सकता, लेकिन बिना शादी का प्यार कलिक बन जाता है, तुम जैसे कमजोर औरती उसे परदाश करती है, जिस मर्द ने तुम्हे उस राह पर लाकर खड़ा कर दिया, जहाँ जीवन में सारे अंधेरे हैं, तो उसे मर्द से रोशनी का हक क्यों नहीं मांगती, क्यों अंधेरम में गुम्नम जिन्दगी गुजारना चाहती हो, जाओ, और उससे सारे अधिकार और हक मांगो, अपने बच्चे के लिए बाप का नाम मांगो, अपने लिए मां का सिंदूर मांगो, मैं जानती हूँ, तुम ऐसे नहीं कर सकती, इसलिए मैं तुम्हार ये कहानी, सारे अखबारों में चपाऊंगे, नहीं आप ऐसे नहीं कर सकती, मैं ऐसे ही करूँगे, अरे, अंकर, आप, मैंने तुम से कहा था ना, कि मैं फिर आऊंगा, ये सब चीजें तुम्हारे लिए है, इतनी सारी चीजे, अंकर अब बहुत अच्छे, मैंने मामी से कहा था, कि पापा जैसे अंकर मेरे थे, लेकिन उन्होंने कहा, कि दुनिया में कोई भी अंकर, तुम्हारे पापा जैसे नहीं हो सकते, चली मैं आपको ममी से मिलाती हूँ, देखो बेटे, तुम्हारी ममी से बाद में मिल लेंगे, ये चीज़े रखना, नई अंकर, वसे भी आपको घर के लाई पड़े हैं, इसकी दो वच्छे, क्या, नमबर एं, आप इतनी सारी की जिला हैं, तो मैं कैसे उठा कर ले जाऊंगी, नमबर तो, ममी ने मना किया है, किसी से भी कोई चीज नहीं लेना, तो आप अंको सामने चल को, मुझे दीजे, तब मैं ले, चलिए ना अंकल, प्लीज, चलो बेटे, मामी, मामी, देखो मैं पापा जैसे अंकल को लाई हूं, कितनी सारी चीज़े लाएं मेरे लिए, तुम यह सब ले जा, और खेलो, क्या बात है रदा, बहुत परिशन लग रही हूं, कुछ देर पहले एक आउरत आई थे, उसने कहा कि मैं एक स्टूडेंट हूं, मैंने उस पर बारोसा कर लिया, उसने अपने बारे में और डॉली के बारे में सब कुछ जान लेने के बाद, मुझे यह धंकी दे गई है, कि वो यह सब कुछ अख़वारों में छपवा देगी, अख़वारों में छपवा देगी, हाँ, मुझे अपनी बदनामे का डर नहीं है शाम, तेकिन अगर यह सब कुछ अख़वारों में छप गया, तब तुम्हारी पत्नी के मन को कितना दुक पहुंचेगा, वो, वो तुम यह इसाँ अपर तक टुमने मुझजी चुप आया शुताया नहीं रुक मनी लेकिन तुम्हें बताने की रुरत क्षए मौका यह नहीं इसलिए दॉरुरत नहीं तty पड़ी मॉका इसलिए नहीं आया क्योंकि डॉली अभी चोटी है मैं तुमसे पूछती हूँ शाम, जिस दिन डॉली बड़ी होकर, अपने पापा के नाम के तलाश में निकलेगी, तब क्या जवाब होगा तुम्हारे पास? और रहा था, तुम्हारे पास क्या जवाब होगा डॉली को देने के लिए? जब डॉली बड़ी होगी, तो वक्त बहुत बदल जाएगा वक्त बदले से बदलता है, अपने आपने ही, यह बदल सकते थे वक्त को, लेकिन यह खुद बदल गए अगर यह अपने मरते हुए डैडी के बात ना मानते, तो इन चार जिन्दवियों का रूप कुछ और है होता शाम, तुम्हारे जिन्दिके में राधा मुझसे पहली आई, बाद में आती, तो मैं कभे तुम्हें माफ नहीं करती लेकिन, लेकिन तुमने मुझसे शादी करके राधार के सारे हक चीली, मैं तो ऐसा नहीं मानती, इन्हें दोश मत दो, जिन्दगी कहीं मंजलों से गुजरती है, शाद मेरी मंजल शाम नहीं थे नहीं राधा, सच तो यह है, जहां आज मैं हूँ, वहाद तुम्हें होना चाहिए था, तुम इनकी जिंदगी के पहली सच चाहिए हो, उस वक्त यह अके लिए थे, तो वक्त को नहीं बदल पाए, आज हम तीन है, हम तीनों वक्त को बदल देंगी, शाम, राधा को उसका स तुम को देना मान, एक पत्नी का अधिकार तुमको देना पड़ेगा, तुम यह मत समझ न, शाम, मैं तुम से तलाक लोगी, तलाक अवरित के लिए गाली होती है, और वो गाली मैं खुद को नहीं दूगी, तुमारे घर से तो मेरी अर्थी उठेगी, राधा, तुम मेरे पती की पत्नी बनोगी, डॉली के खातिर, नहीं, कभी नहीं, यह समाज और यह दुनिया, कभी रिष्टा मंजूर नहीं करेंगे, मैं तुम्हें स्विकार करते हूं राधा, अब सवाल, इनके मंजूरी का है, बोलो शाम, शुप क्यों हो गये हो, डॉल अन्मन अर्पन कर दिया, तुम उसके त्याक से अंजाल हो गए, बेक असुर को सजा देनी का हक भगवान को भी नहीं है, फिर तुम कौन हो, उम्हें क्या हक है, बोलो, जवाब दो, हम अगर तुम्हारा फैसला मान भी लें, तो कानून और समाज, एक पतनी के होते, दूसरी शादी की इजाज़त नहीं देता, जरा सोचो, लोग क्या कहेंगे, हाँ, मैं जानते हो, लोग क्या कहेंगे, खास्तोर से औरते, पर ये कदम उठाना, हर औरत के बस के बात भी नह अगरने के लिए दोलत नहीं, जीवन साथे के जरूत होती है, और अवलाद को उसके बाप के नाम के जरूत होती है, सेता की तरह राथा को, मैं जीवन पर बनवास नहीं काटने दूगी, तॉल्यों राथा का अधिकार हमारे घर पर उसना ही है, जितना तुम्हारा और मेरा नहीं मेरे लिए उस घर का रास्तक हो गया है लेकिन वो रास्ता मिल गए है राधा और वो रास्ता शादी के मंडब से गुजरता है कर दो एकर पार आप है ऐसके मेरे स्कार बातर प्राव कर सकार डाक कर दोर्म दोर्म के लिए ट्रवाराइं झाल कर दोर्म बुटनाइट, ममी. बुटनाइट, पापा. बुटनाइट, फोदो्या हम लम्कॉ année वितति वितल शोगाना आेस, वितलापया क्षाजीज और झाल में. हुआ हुआ है किसका ख़त पड़े यह इतने और फॉत परेर को मामी का मैंने उन्हें लिखा था कि मुझे तुम को तुम क्या महपपक तो उसका जवाब आया है क्या लिखा है अरे बता आताル का अरे बता रहे लिखा है यह मम्मी ने हद में में प्यारिक करना बना है और क्या लिखाए हमने भेजा था कॉलेज में तुमको खोब अच्छी तरहा लिखने पढ़ने हमने भेजा था कॉलेज में तुमको खोब अच्छी तरहा लिखने पढ़ने छोड़ करके लिखाए पढ़ाए तुम लगी हो किसे यार करने यार चिस से खेहिन कार करनो तुम्हे इकरार करना मना है योग लड़की चालो बहुत आज कल है उन्मे एदबार करना मना है आगे क्या लिखा है वो जो ले जाना चाहे सिनेमा कभी जाना नहीं साथ उसके नीच बातों से पहला है तुमको फिर भी जाना नहीं पास उसके जिस कली में उद तेरा दिवाना उस कली से गुजरना मना है लड़की चालो बहुत आज खन है उन पे एदबार करना मना है ये लिखतिया है ये मम्मी ने खत में ये मम्मी प्यार करना मना है हम दोनों आपका आशिर्वाद लेना है ये सर्थ हमारी छोटियां हो गई है कल हम बंबे जा रहे हैं मेरा एशिर्वाद तो तुम दोनों के साथ हमेशा है बच्चों बंबभी शहर जाके अपने माबाप से एशिर्वाद जरूर ले लेना क्यूंकि बगार माबाप के एशिर्वाद के जिंदीकी में असली रंग मेंहीν आता है मेरी ये राय हमेशा याद रखना बच्चो हमेशा याद रखना है जींदे रहो पुतर जींदे रहो रब भाग लाये तौहनू अरे शाम एटी के आते ही दोस्तों को भूल गे तुम अरे तुम भी कोई भूलने की चीज़ों नरें नमस्ते अंकल हाई राजा हाई डॉली हाई यू पाइन तुम्हारा विजल निकला निकला भी हो फर्सक्रास भी मिला वैसे उमीद नहीं थी वैसे उमीद तो मुझे भी नहीं थी तो राजा पास हो गया इसके फेलन होने की शायर ही तो रमा करती है राधा भावी से पूछो इनके तो गहरी दोस्ती है हाँ भाई साब मुझे रमा की बहुत यादा आती है लेकिन शयाद अच्छे लोग भगवां को कुछ जादा ही प्यारे होते हैं अरे नुक्मनी नरेंगी साथ राजा भी आया है पिछ चाय भाय मैं तुझे छोड़ाता हूँ हलो मैं स्पीक तो दिपिंथी प्रीज यूंट तो दिपिंथी तुम्हारा फोन हलो कौन थे पापा थे मामी भी यहीं खड़ी है एक मिनिट हां ममी वो अमी थे वो आप सबसे मिलना चाहता है अरे इसमें पूछने की क्या बात है उसे फॉरन बुला लो भाई अमित है नमस्ते सर अरे आओ अमित आओ हम तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे क्यों लड़का तो अच्छा है नमस्ते अंती नमस्ते अरे आओ बैठा नामित सर मैं जल्दी में हूँ शाम को हमारे घर पर पार्टी है डैडी ने खास तोर पर डॉली को इंवाट किया डैडी ने या तुमने जी आज तो आपने कानून के वो दावपेश दिखाए कि खून का सारा मामला उल्टा करके रख दिया और अपने क्लाइंट को फासी के फंदर से बचा लिया वाह साब वाह मिस्टर गफूर उसूल और कानून दो ही बातें तो मेरी जिंदेगी ही लेकिन साब जब जमाना आ गया है आजकल लोग नतो समाज के उसूलों की परवा करते हैं और न रॉप कि ऐसे लोगों को जिनी बीमारी तो कहा जा सकता है ऐसे ही लोग तो समाज और पानून की दुश्वन होती है अरे बार बार उधर क्या देख रहा है अरे तू नहीं समझेगा यार पापा ये डिपन्ती जी अरे बई हम तो देखते ही पैचान गये थी इतनी स्वीट लड़की डिपन्ती के लावार कौन हो सकती है तूम खड़े-खड़े क्या मुझ देख रहे हूं अरे बई दिपन्ती के लिए शॉप ट्रिंक लाओ गो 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 राइट अवे सर्टी तुम अमित को बहुत पसंद करती हूं जी अमित भी तुम्हें बहुत पसंद करता है श्या मखर्मा है यह नाम तो कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है डॉक्तर श्याम वर्मा एकस्कूज मी कि एक्स्यूज मी में अरे यह तो वही डॉक्तर शाम वर्मा है इनकी दो बीविया है एक से तुर शादी कर ली और दूसरी को घर में बठा लिया यह सामने बाहर जाने का रास्ता है बेटर होगा कि तुम चुपचाप बिना कुछ कहे वापस अपने घर चली जाओ और अंदा फिर कभी इस घर में आने और हम इसे मिलने की कोशिश मत करना लेकिट क्यों? इसलिए इसलिए कि तुम एक रखेल यानि एक मिस्ट्रिस, एक बिन ब्याही औरत की नाजाय सौलात हो यादा रहा है मुझे राधा नाम है तुम्हारी मा का उसके डॉक्टर श्याम से नाजाय इस तालुकात के तुम उन्ही तालुकात का नतीजा हो यहां से तश्यीफ ले जाने के लिए इतना बस है ते कुछ और सनना चाहती हो अग्याद पापा इसे बतनाम और गंदे साय के पीछे तुम्हे नहीं भागना चाहिए महरा साथ ने मुझे भरी पाटी में से बेसर्ट करके निकाल दिया मुझ पर गंदा इल्जाम लगाया कि मैं साथन की बेती हूँ एक रखेल की बेती डॉली रहने देशे अपने इस खर के दुनिया में साथन या रखेल नाम की शप्थी नहीं है तुम हमारे बेटी है अपने बापा और हम दोनों की मेरी और राधा की लेकिन दुनिया वाले तेसे मन्सूर नहीं करते ममी वो मुझे पाप के संधान समझते हैं आप तो उन देखने वालों के आंग में है डॉली जो कुद्रत को झुटलाना चाझते हैं और अपने मुर्दा वसूल को आज भी समाज में चलाना चाते हैं लेकिन वसूल तो उनके चलते हैं ममी वो तुम्हारे वसूल आ को खोड़ा मानते हैं प्रफोरली में लिए ऐसा-उडि सच्चार जैञें वही होता है, आग में तपकर निकलता है तु भी वही सच्चार-ईस है हाँ डॉली तो एक जीति- जाकती सक्चाई है, जो इस सक्चाई को पाप कहते हैं वो खुद-पाप भी है तो फिकर मत कर, तेरे इस सम्मान और इसद की लड़ाए, मैं लड़ूँगी महरा साब से, मैं खुद बात करूँगी आप कुछ भी कहें मिस्स शाम, मगर दिपिंती राधा की बेटी है अगर वो आपकी बेटी होती, आपने उसे जनम दिया होता तो मैं एक बार अपने बेटे से उसकी शादी के बारे में सोच भी सकता था मगर शाम की नाजायज आउलाद को महरा साब, आउलाद तो आउलाद होती है, जायज या नाजायज नहीं मैं दिपंथी को, अपने कोक से जनमी हुई बेटी से ज्यादा पवित्र मानती हो आप ऐसा मानती है आप कैसा मानने से क्या होता है मिस्स श्याम ये समाज कुछ उसूलों पर चलता है इस समाज ने खुद अपने चलने के लिए पथर के पहिये बनाए है लेकिन वसूलों के वो पथरेले पई है आखिर इंसानों के लिए हैं राधाय शादी शुदा उरत हैं शाम की पत्नी हैं ये रहा उनकी शादी का सुबूत निसिस श्याम ये उनकी शादी का सुबूत महीं बलके समाज के मुँपर एक गंबा तब पर है कोई भी आदमी एक बीवी के होते हुए दूसरी शादी कैसे कर सकता है समाज और कानून दोनों ही इसकी इजासत नहीं नेती लेकिन मैं शाम की पत्नी होते हुए भी राधा को शाम की पत्नी मन्सूर करती हूँ इसलिए कि ये शादि मैंने खुद करवाई है ओ, खुब, बहुत खुब गोया आप अपने घर अपने लिए सौतन खुद ले आई नहीं, सौतन नहीं, राथा मेरे लिए सीता की तरह है आप शायद ये भूल गई के लंका से लोटने के बाद सीता पर क्या भी दी एक मामूली से धोबी ने सीता पर अपविदरता का इल्जाम लगाया था बात समझने की कोशिश कीजिए मिस्स याम वो मामूली धोबी नहीं था बलकि धोबी के रूप में पूरे समाज ने वो इल्जाम लगाया था और रमायकिराम ने समाज की मर्यादा को रखने के लिए जीवन भर के लिए सीटा को त्याग दिया था आइसे महान लोगों के त्याग ही ने समाज के असूलों की बुन्यात को मजबूत बना रखा है वो वो जमान और था मेरा साहब ठीक है यकीनन वो जमाना और था लेकिन आज मैं आपसे पूछता हूँ कि आप अपने पती श्याम के होते हुए किसी दूसरे मर्द को अपना पती मान सकती है बोलिए खामोश क्यों है नहीं मान सकती न इसलिए मैं कहता हूँ मैं सुस्याम कि समाज चाहे कितना ही पुराना क्यों ना हो उसके उसूलों की इससत हम आज भी करते ही मैं कानू नहीं चालती बस आखिरी बार यहीं कहना चाहती हूँ अपने जित की चक्की में मेरी बेटी दीपंदी को मत पीजिए उसकी महबत की इसत कीजिए आप बार बार मुझसे एक ही बात मनवाना चाहती है कि मैं आपकी सौतन की बेटी को अपनी बहु बना लो मुझे इसी समाज में जिन्दा रहना है मिस्स्याम ये दुनिया वाले क्या कहेंगे यही ना कि मुझे अपने बेटे के लिए कोई अच्छे खांदान की बेटी नहीं मिली इसलिए मैंने किसी रखेल की बेटी से उसकी शादी कर दी आपके मन में समाज की इससत हो यह ना हो मेरे मन में है और आप मेरे लिए समाज से बड़ी नहीं इस समंदर ही को लीजिए इतना बड़ा होने के बावजुद इसने कभी अपनी मर्यादा नहीं ही तोड़ी इसलिए लोग समंदर की पूजा करते हैं समंदर की पूजा तो सब करते हैं महरा साहब लेकिन उसका पानी कोई नहीं पीता हर बड़े चोटे में कुछ न कुछ कमी तो होती ही है तेंक क्यों मिस्स श्याम बेठर होगा कि आप यहां से तश्रीफ लेचाएं श्याम बैरिस्टर महरा और यह दुनिया वाले मंदूर करें या ना करें मैं रादा बाबी को हमेशा तुमारी पत्नी और दॉली को तुमारी बेटी माहूँगा सौतन की बेटी लेकिन वो मासुम समाज के आत्म सौतन की बेटी कहलाने की सुदा तो भुगत रही है मैं जानता हूँ मेरे यार उसका दुख तेरे दिल में एक जखम बन गया है तो इसे डॉक्टर तो तू है लेकिन तेरे इस जखम का इलाज़ है मैं करूँगा वो देख यार यार डॉली तेरी बेटी नहीं मेरी भी बेटी मैं उसके सर पर इज़त का ताज बेहूंगा उसकी शादी मेरे बेटे राजा से करवाँगा नरेंद क्या कह रहा है तू मैं दोस्ती को दुनिया का सबसे बड़ा रिष्टा मांता हूँ मेरी तरफ से रिष्टा पका तू बोले मेरे लिए इससे बड़े खुशी की बात और क्या हो सकती है लेकिन यार वो डॉली है ना वो उस लिड़की इस अपढ़ती है उसके साथ कहीं मैं समझ गया सब समझ दो तरह के फूलों को एक साथ रख दिया जाए तो एक की खुश्पू दूसरे में समा जाते हैं स्कूल कॉलेज में ऐसे प्यार वैर होते रहते हैं भूल जाए इन बातों को हिंदूस्तानी लड़कियों की यही तो एक खासित होती है जिसे शादी कर करती हैं जिन्दगी भर उससे प्यार भी करते हैं चल शाम कली सगाई की रसम पूरी करते हैं कल शुब काम में देर किस बात की यार नवेन तुने दोस्ती को इज़त का ताज पैना दिया मेरे यार कितनी अच्छी बात है कि नरेन ने हम सब को इतनी बड़ी इज़त दी मेरा सापने जो हमारा दमान किया उसका जवाब हम नरेन की बात मान कर दे सकते हैं कुछ सुन रही है तू ऐसा क्या है अमित में जो तुसे भूलने सकती तुझ इस ममी की पूजा करती है, तेरी इसी ममी की महरा साथ ने बेज़ दिती की है, क्या तुझे यह मंजूर है? मुझे मंजूर तो नहीं है ममी, लेकिन क्या, क्या तो अपनी प्यार में इतनी अंधी हो गए है, कि तो अपनी मा बाप पर उच्छा ले गए, कीचर के डाग भी ने देख सकती है, देख डॉली, तु हमारे डागों को बुल जा, अब सवाल तेरी इस जिन्दगी का है, माना क मैंने तेरे पपा से, शादे से पहले प्यार नहीं किया था, पर तु है बता, हमारे प्यार में किस पाथ की कमी है, हाँ, सिर्फ तुम्हारा दिली कांच का नहीं बना, जो तूट जाएगा, अगर इसे तरह हमारे दिल पर भी, अपमान की पत्थर बरसते रहे, तो ये भी कैसी दिन के इंतिजार है तुझे, अब आप लोग ये ही ठीक समझते हैं, तो मुझे आपका फिसला मनजूर है, मैं, मैं अमीद को भूलने की कोशिश करूगी, मैं अमीद को भूलने की कोशिश करूगी हाई राजा, हाई अमीद, वेलकम, वेलकम, मुबारक राजा, इंगेजमेंट हो गई, या अभी तक तो पंडिती नहीं आया, अच्छा, तेरी होने वली का चांद सा मुख्णा तो देखें, अरे तू देखेगा तो जल जाएगा, ओ ये बात है, अच्छा, चल देखते हैं देखेंगे मैंने कहा था ना बेटा, जल जाएगा, जल गया ना, अब तो चुपके हो गया, जल के तो लोग दर्द के मारे चीखते हैं, और तो चुप हो गया, देख हमें, आज इस खुशी के मौके पर चुप नहीं रहना, कुछ बोल यार, कुछ सुना, कमान यार, कमान, कौन सुनेगा, किसको सुनाएं, इसलिए चुप रहते हैं, कौन सुनेगा, किसको सुनाएं, कौन सुनेगा, किसको सुनाएं, इसलिए चुप रहते हैं, हमसे अपने रोठन जाएं, हमसे अपने रोठन जाएं, इसलिए चुप रहते हैं, मेरी सूरत देखने वालो मैं भी एक आईना था, मेरी सूरत देखने वालो मैं भी एक आईना था, तूटा जब ये शीशा ए दिल सावन का महीना था, तुकडे दिल के किसको दिखाएं, तुकडे दिल के किसको दिखाएं, इसलिए चुप रहते हैं, हमसे अपने रोठन जाएं, इसलिए चुप रहते हैं, कि दो खुटे हैं आज खुशी की इस महखल में अपना जीबर आया है आज खुशी की इस महखल में अपना जीबर आया है गम की कोई बात नहीं है हमें खुशी ने रुलाया है आज से आज बहना जाए आज से आज बहना जाए इसलिए चुप रहते ही है हमसे अपने रुठन जाए हमसे अपने रुठन जाए इसलिए चुप रहते है लोली? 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 लोली क्या हुआ? लोली? लोली? क्या हुआ कि लगता है डॉली को चक्राइब हुआ क्या हुआ डॉली को डॉली को क्या हुआ डॉली मा बनने वाली है क्या जल्दी जल्दी क्या फैसला गलत पी हो सकता है रुक्मनी मैं एक डॉक्टर हूँ फिर एक बाप और उसके साथ साथ एक दोस्त भी एक दोस्त होते हुए मैं एक दोस्त को धोका नहीं दे सकता मैंने तो दोस्ती के सर पे रिष्टेदारी का सहरा बांदा था और तुने और तेरे खांदान ने तेरी बेटी का पाप में से चिपाया एक दोस्त के एद्बार को तु इससे बड़ा धोका और क्या दे सकता था देखने रेन तु मेरी दोस्ती को गलत मत समझे क्या कहां गलत न समझों डॉक्टर साब यह तो मेरी शराफ़त थी जो मैंने एक सौतन की बेटी को अपनी बहु बनाना मंजूर किया डॉक्टर एक जहरीला सच नंगा होकर मेरे सामने खड़ा है और तु चाहता है कि मैं अपनी आख्या बंद कर लूँ बहतर यही होगा कि इस पाप की गठे को उठाओ और तफाँ हो जाओ यहां से किसका कलंग है तेरी कोक में बता किसके साथ तुने मुग काला किया है बता वर्नम यहीं जमीन में तुझे जिन्दा कर दूँगी ममी मुझे माफ कर दो मुझे पता नहीं था कि शादी से पहले क्या गलत और क्या सही है अब तो आ गया समझ में बता यह बाप तुने किसके साथ किया एक बाद मैं अमीर बर्व के दूफान में थज गये थे हम यहां से वहां चारों तरफ बटकते रहें लाग तलाज करते पर भी शहर का रास्ता नहीं मिल रहा था कि शाम हो रही थी कि अचानक हमें एक कश्पिरी चाचा नजर आए अब इतने उनसे जंगल से बाहर निकल लेगा रास्ता पूझा तो उन्होंने बताया कि चारों तरफ बहुत सोरदार परफ करी है शहर के सभी रास्ते बंद हो गए है उन्होंने हमें अपने घर आकर रात से पूझा इंगा राका जगांसे उन्होंकाद और हमारे पास उने की बात नजर कोई रास्ता ही नहीं था भुए कर दे असलआ को मैं करती duration is the band your hai पाप की निशानी को लेकिन जब मैं आपके पेट में थी तब क्यों नहीं गिराया मुझे आखिर मैं भी तेस पाप की निशानी थी मामी मुट्षे में तो बात आप कर रही है अपनी पर्चाई पर पढ़ा तो दिल में लाऊ थी आप तो पक्वास मत कर तुझे इस बच्चे को गिरा नहीं होगा नहीं ममी नहीं आप इतनே गिरा सकी नहीं एक बाप म Eu Star Moi को मैं आज म complaint मैं तर्षानी को नहीं गिरा सकती कि मैं इस दुनिया से उसी तरह छुए जैसे आप मेरे लहीं लड़ रही हैं क्या कहा कि Civ hart first सुना सुना आपने क्या बख्वास कर रही है डॉली ठीक कह रही है हाँ रादा कली मैं उस समाज के ठेके दर मेरा से मिलूंगा और बात करूंगा अब चुप हुजा डॉली मैं तुम्हारे साथ हूं एक बात बताओ लड़का हो गया लड़की डॉक्तर शाम वर्मा गेट क्रेशर तो आपको नहीं कह सकते लेकिन सिच्वेशन तो वैसी ही है आप कुछ भी कह लेजिए लेकिन बात इतनी जरूरी और नाजुक है कि मुझे आना ही पड़ा क्या मैं आपसे पांच मिनटा के लिए में बात कर सकता हूं जानता हूं सहाब क्या बात करने है आपको मुझे साहिबान डॉक्टर श्याम वर्मा मुझे कुछ बात करने आए कुछ दिन पहले इनकी बेटी आई थी वही बात करने फिर इनकी बेगम तश्रीफ लाएं वही बात करने और अब ये खुद आए हैं चलकर वही बात करने मैंने कहा ना मिस्टर मेरा के बात इतनी नाजुक है के नाजुक वाजुक क्या होता है साहब साहिबान बात सिर्फ इतनी सी है कि इनकी बेटी को मेरे बेटे से महबबत है महबबत और इनकी बेटी एक नाजायज उवलाद है जिसने इनकी रखेल के पेट से जनम लिया है आप ही बताईए आप में से कोई साहब नाजायज लड़की से अपने बेटे की शादी करने के लिए तयार है साहिबान आप ही की तरह से मैंने भी यही कहा था कि मेरे बेटे की शादी एक नाजाइज लड़की से हर्गेज नहीं हो सकती आप बार बार मेरी बेटी को नाजाइज केते जा रहे हैं और मेरी बात सुने बगर अपना फैसल दो होते जा रहे हैं समाज के उसूलों के खिलाफ जो काम आप ने किया है उसकी सजा आपको भुगतने होगी आपके बेटी को भुगतने होगी क्यों साहबाब गलत कहा मैंने ठीक कहते हैं आप डॉक्टर साथ दुनिया में कितने ही नाजाइज लड़के पड़े हैं उन में से किसी एक के साथ शादी कर दो अपनी बेटी की बात बंकरो डॉक्टर श्याम इससे पहले के पार्टी का मज़ा किरकिरा हो आप यहां से चले जाएं मिस्टर महरा जिन पैरों से मैं यहां आया हूँ उनी पैरों से मैं वापस भी चला जाओंगा मेरे दिल में अब भी थोड़ी सी इज़त है आपके लिए इसलिए अकेले में मेरी बात सुन लेजिए मुझे में सुनने का हौसला है अगर तुम में कहने की हिम्मत है तो कहो सब के सामने आप नहीं मानते तो सुनिए मेरी बेटी आपके बेटे के पच्चे की माँ बनने वाली है ब्लैक मेलिंग का ये निया तरीका निकाला है तुमने ये ब्लैक मेलिंग नहीं एक सच्चाई है तुम्हारा बेटा भी एक नजाइज अलाद का बाप बनने वाला है बंद करो ये बकवास जामता है तुए एक कनूनी आपनी के सामने खड़ा है तेरी ये जुरत इससे पहले कि मैं तुझे धक्के देकर बाहर निकालू इससे पहले कि आप इने धक्का देकर बाहर निकालें मुझे आपसे कुछ कहना है सुना तुनी सुना ये डाक्टर क्या बक्रास कर रहा है सुन अब आप भी सुन लिजे डड़ी दिपिंती की कोक में जो बच्चा है वो हमारे प्यार का फूल है मुझ में और मेरी महबत में इतनी हिम्मत है डड़ी कि मैं ये सच्चाई खुलकर मन्जूर करूँ मैं दिपिंती से शादी करूँगा क्या बगवास कर रहा है एक मामूल इसी गिली हुई लड़की जो समाज की नजरों में पाप की तस्वीर है उससे शादी करेगा हाँ करूँगा वो आपके लिए पाप की तस्वीर हो सकती है मगर मेरे लिए पूजा का फूल है आप उसूल और कानून के नशे में बिहोश है डड़ी, आप तो इंसानों को भी कानून की किताब की तरह पढ़ते हैं आज मैं खामोश नहीं रहूँगा, इतना सुलिजी आप मैं अब जियूँगा तो धिपिंती के लिए, मरूँगा तो धिपिंती के लिए आप भूल जाएएगा कि आपको कोई बेटा भी था, शादी का दिमंतरन पत्र भेज़ दूँगा, वक्त मिले तो जरूर आएगा आएज जाएगा दॉक्तर, इसका अंजाम बहुत बुरा होगा यह शादी कभी नहीं हो सकती, कभी नहीं हो सकती अब अपने माता पिता से आशिरवाद लीजिए रोक दीजिए यह शादी शादी रोक दीजिए? क्या मतलब? शादी तो हो चुकी जर्म पूरा हो चुका है इनको गिर्फ़तार कर लीजिए इंस्पेक्टर गिर्फ़तार कर लीजिए? क्या जुर्म किया है हमने? क्या गुनाह मारा? बहुत बड़ा गुनाह किया है तुम सबने डॉक्टर श्याम, तुम्हारी बेटी की उमर क्या है? डॉली सारे सोला साल की है गोया के नाबालिग है लड़की की उमर सारे सोला साल और अमित की उमर बीस साल ना लड़की ने अठारा साल पूरे किये और ना लड़के ने एक कीस साल तो नो नाबालिग और खानून के तहट नाबालिगों की शादी कराना एक जुर्म है शादी करवाने वाले माबाप और पंडित सब इस जुर्म में बराबर के शरीक है दफाफूर्माइन सिक्साइपीसी के तहट आप सब मुझरिम है गिरफतार कर लिए इन सब को इंस्पेक्टर अगर यह जुर्म है तो इस जुर्म का जिम्मेदार मैं हूँ इन मासुम बच्चों को क्या कसूर है अगर गिरफतार करना है तो मुझे गिरफतार कीजिए देखो इंस्पेक्टर आज तो इन बच्चों की नई जिन्दगी शुरू हो रही है I'm sorry डोक्र शाम गुना आप सबने मिलकर किया है मैं किसी को नहीं छोड़ सकता बहतर होगा आप शरीफों की तरह मेरे साथ पुलिस टेशन चले चले Please डोक्र शाम आप सब की जमानत हो गई किसने दी जमानत वो साथ ने अपने दोस्त को माफ कर जाना शाम तेरी दोस्ती पे हमेशा नाज रहेगा मेरे यार ये रॉनर ये बिगमी का सही और ठोस केस ही नहीं बलके एक नाजाए इस ओलाद का मामला भी है और नाबालिगों की शादी कराने के जर्म का मुकद्मा दी डाक्टु शाम वर्मा आपकी पहली पत्मी मिसिस रुक्मनी वर्मा क्या आपके साथ रहती हैं जी हाँ तो फिर आपको राधा से दूसरी गेर कानूनी शादी करने की जरूरत क्यूं पढ़ी क्योंकि मैं अपनी बेटी दिपिंदी को अपना नाम देना चाहता था ये रॉनर डाक्टु शाम अपनी हवस और वासना पर परदा डाल रही हैं बेटी को नाम दिना तो सिर्फ एक बहाना है जड़ा देखिए ये रॉनर राधा जैसी खूबसूरत और इनकी बीवी बन सके इसलिए इन्होंने उसकी बेटी को अपना नाम दे दिया सच्चाई ये ही है ये रॉनर ये गलत है जित साहब सवाल राधा की इज़त का था एक बिन ब्याही मा की समान का भी था इससे पहले की राधा समाज के लिए गाली बन जाती मेरे पती ने उसे पत्नी का दर्जा दे कर पाप को पुन्दी में बदल दिया पाप को पुन्द में नहीं रुकमनी जी बलके डॉक्टर श्याम वर्मा ने समाज और कानून की मर्यादा तोड़कर उनको पाप में बदल दिया ये रानर अब मैं इनकी गैर कानूनी बीवी राधा जी से कुछ सवाल करना चाहूंगा इजाज़त है राधा जी अपनी शादी से पहले क्या आपको मालूम था कि डॉक्टर श्याम में एक शादी शुदा आद्मी है जी मुझे मालूम था इसके बावजी उदा आपने डॉक्टर श्याम से गैर कानूनी शादी की गैर कानूनी नहीं वकिल साहब जिन्दगी ने इतना वक्त ही नहीं दिया कि मैं दुनिया की कानून जानती दिल की दुनिया से मैंने जिन्दगी शुरू की थी बस उसे दिल की कानून जानती हूं जूट बोलती है आप आपने डॉक्टर श्याम वर्मा से जान बूच कर शादी की पहार सामने खड़ा हो और आप कहती हैं आपने पहार को देखा ही नहीं मैं कभी इंकार करते हूं कि मैंने पहार को देखा नहीं लेकिन क्या कभी किसी ने पहार से उसकी उंचाई पूछी है पहार के उंचाईयों के सामने सब के सर जुक जाते हैं वकील साहब मेरा सर भी उसी तरह शाम के सामने जो क्या था खुबसूरत शब्दों को समेट कर कहानियां खुब घड़ते हैं आप लोग ये कहानिया नहीं है मिस्टर महरा ये सारी सच्चाईयां शाम और राधा ने जो गलती शादी से पहले की थी ये शादी करके उन्होंने उसी गलती को तो सुधारा है सुधारा नहीं बलके समाज और कानून के उसूलों को तोड़ा है मिस्स श्याम वर्मा क्या ये सच है कि डॉक्टर श्याम वर्मा और राधा की शादी आप ही ने करवाई थी जी हाँ ये जानते हुए भी कि ये शादी जूर्म है गैर कानूनी है जा सहाब मैं भी एक और थूँ मुझे ऐसे लगा जैसे राधा के सारे दुख्टर मेरे दुख्टर दे राधा को उसके मां का सिंदूर दे कर कौन सा गुना किया है मैंने बहुत गुना किये हैं आपने मिस्स रुकमनी वर्मा और इन गुनाओं के लिए एक दिन आपको बहुत पच्टाना पड़ेगा सबसे बड़ा जर्म आपने किया है नावालिग बच्चों की शादी करा के शादी कोई जर्म तो नहीं है वकिल सहाब अपने दिल पर हाथ रखकर बताईए कि प्यार क्या कानूने किताप पड़कर किया जाता है प्यार करना जर्म नहीं है लेकिन नावालिग बच्चों की शादी जान बूच कर कराना एक संगीन जर्म है और यह जर्म आप सबने मिल कर किया है सोच समझ कर किया है आप सब ने इस मुलक के कानून को तोड़ा है लेकिन कुद्रत के कानून को भी बद भूली एक कुद्रत से मत लड़ी वकिल साप जरसोची किसी कली को कोई फूल बनने से रुख सकता है क्या लेकिन हर कली कोट के कॉलर में नहीं लगाई जाती मिसिस रुकमनी वर्मा और हर फ किल साप की गुल्दस्ते में सजने वालब फूल नहीं अगर कोई गुना हुआ है तो उसके सिंबेदार ना मेरे माबाप है और नामी क्यूंकि आपके समाज ने आपके कानून ने मुझे अपनी इस कच्छी उमर के मोड़ पे यह नहीं बताया कि क्या गलत है और क्या थे ही आफकानून तो घलती करने के बाद तलवार लेके सामने खड़ा है जो कह रहा है कि मेरे शादी खलत है जो कह रहा कि मैं अपने होने वाले बच्चे को मार दू Yap Bo writes करवा दूँ कैसा ॏानुन है आपका जो बच्चे को मार तो सकता है जिंदे की बे नहीं सकता आप मुझे कैद कर सकते हैं मेरी उम्र को नहीं जिस दिन मैं बालिख बच जाओंगी आमित से फिर शादी करूँगी और अपने बच्चे को इज़त की सिंदगी दूँगी इस लड़की दिपिंती ने जो कुछ कहा चीख ही कहा एक कमसिन लड़की इसके लावा और कैभी क्या सकती है पाले होने के बाद यामित से फिर शादी करेगी पड़ी मुनासिब बात लेकिन दिपिंती कल क्या होने वाला है इस दलील से तुम्हारा खुसूर कम तो नहीं हो ज सब्सक्राइब करें इस मुल्क में उसूलों की आनूनों की अदालतों की जुरूरत क्या है मतलब क्या है यह गुनाफगारों का खांदान है यह जैसा शोहर वैसी बीवी जैसी मा बैसी बेटी नाजाएज उलादों और गैर कानूनी शादियों के सिल्सले को खत्म करना पड़ेगा यह अभी और यही इन मुल्जमों के बयान से साफ जाहर है यह उनर इन सब ने नावालिगों की शादी कराने का जर्म किया है इसलिए मेरी यह अदालत से दर्खास थै कि दफाफ और नाइनटी सिक्स आई पी सी के तहित इन सब को सक्त से सक्त सजा दी जाए अधालत कर्सक्राइब मुल्त भी की जाती है क्या लगता है नरेन अम सॉरी शाम हम एक एस हार जाएंगे तुम क्यों आए हो तुम यहाँ दया की भीक मांगने कौन समू लेकर आई हो मुझ से दया की भीक मांगने के लिए बिना हम्दर्दी कोई किसी पर दया नहीं करता कोई किसी को भीक नहीं देता और मुझे तुम से और तुम्हारी इस नागन बैटी ने मुझसे मेरा बीटा चीट लिया इस घर का चराह चेंड लिया चली जाओ यहां से देखिए मैं और मेरी बेटी आपके गुनेगार है आप हमें जो चाहिए सज़ा देदीजी लेकिन आमित श्याम और उनके पत्नी को आप छमा कर दीजी और अपनी बेटी को वापस कर लियाए कल अदालत में क्या फैसला होने वाला है शायद तुम लोगों को इसका अंदाजा हो गया है श्याम उसकी पत्नी तुम और तुम्हारी बेटी और अमित सबको सजा हो जाएगी इसलिए तुम कोई चाल जलने आई हो नहीं कोई चाल नहीं आपसे बिंती है उन तीन मासम जंदिग्यों पर कोई इल्जाम ने लगने दीजिए मैं आपके हाथ चोड़ती हूँ ये मुकदमा वापस ले लीजिए क्यों वापस ले लूँ ऐ तुम लोगों को कभी माफ नहीं कर सकता किसी अक्तिमत पर माफ नहीं कर सकता जरा सोचे दोनों बच्चे ही तो हैं इनसे गलती होगी है मैं आपसे बादा करती हूँ मैं अपनी किसी जगह इसका गला खोड देती हूँ तो मैसे नहीं कर सकती कोई मा अपनी अवलाक का गला नहीं घोड सकती मुझे कम्जोर मत समझे है वकल साहब अगर मैं इसे जनम दे सकती हूँ, तो इसकी जान भी ले सकती हूँ क्या से मार डालूगी, क्या से मार डालूगी, क्या से मार डालूगी, मैं Stop it, stop it तुम आज ही रात से साथ लेकर कहीं चली जाओगी, और फिर कभी इस शेहर की तरफ और अमित की तरफ रोख नहीं करोगी वादा करो मैं वादा करती हूँ, वकील साथ, ऐसा ही होगा ठीक है जब हमें ये यगीन हो जाएगा कि तुम ये शेहर वागई छोड़कर चली गई हो तो हम अपने उलाद के खातर ये मुकदमा वापस ले लेंगे बस भी करो रुकमनी शाह, आज मुझे लग रहा है जो भी मैंने किया गलब किया अच्छा ही होता राधर डॉली के साथ गुम्नामे के सिंदगी गुजर लेते लुकमनी तुमने जो कुछ भी किया वो तुम्हारी मानता थी मेरी मान तो नहीं शाम मेरी भूल थी मेरा अधर और डॉली के जीवन में भूल कि लाना चाहती थी लेकिन समाज और कानून के काटों ने उन्हीं घेर लिया उनके होटों से मुस्कुराहत चीनकर आँखों में आंसु भर दिया यह सब मेरी भूल के वज़े से हुआ ना शाम जो ना था हो गया तुम अपना जी छोटा मत करो नहीं शाम मैं तुम सबको जेल के सालकों के पिछे कैसे देख सकूँगी हिम्मत से बर्दाश नहीं होगा हिम्मत रखो शाम मेरी समझ में नहीं आता हिरात और डॉली की खुषिया मैं कैसे लोटा हूँ में क्यो करो शाम रुक महीं मैंसे कुछ नहीं होता शाम मैं नहीं जौए ममी मैं ममी बाप आरामित के बिना नहीं होती तो उनकी बिना नहीं ही रह सकती ठीक है. मगर उन सबको सजा हो जाया क्या यह तुझी मन्जूर है हमारे चले जाने में ही उन सब की भलाई है यह तिक क्यों नहीं समझती रॉली मैं सब समझती हूं ममी लेकिन मैं उनसे दूर नहीं जा सकती मैं नहीं जाओंगी तेरा दिल तो पत्थर का हो गया है तो शायद इने जेल की सलाखों के पीछे देख सकती है लेकिन मैं नहीं देख सकती ठीक है तो मेरे साथ नहीं चलेगी ना मैं इस दुनिया से चली जाती हूँ प्लीज, आपको मेरी कसब, आप जैसा कहेंगे, मैं वैसे ही करूँगी, आप ये शाह को भेग दीजिए, प्लीज, ममी, प्लीज ठीक है, चल, ममी, आप क्या है, आखरी बार मैं ममी पापा के दर्शन कर लो, ठीक है हुआ हुआ होँआ है हुआ है घर्शन करोल कर दो कर दो प्रूब झाल जोड़ कर जा रही हो हाँ इस घर के बाहर किया रखखा है तुम्हारे लिए और इस घर में क्या रखखा है मेरे लिए तुम्हारा सुहाक तुम्हारा समादि इसे घर के चार दिवारी में है, ना हमें समाज ने मन्जूर किया है, ना कानून में, अब हम कौन सा मूले कर इस घर में रहें, पति से बढ़कर ना समाज है, ना कानून, शाम ने तुम्हें जीवन साथी बनने का अधिकार दिया, पति का प्यार दिया, और क्या चाहिए तु तो ने यही समझा, सिर्फ इतना ही समझा तो क्या गलत समझा मैंने, बोलो, क्या गलत समझा मैंने हरे पदली, मैं तो सिर्फ शाम के पतनी हूँ लेकिन तो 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 शाम का प्यार है मैं तो बस पतनी हूँ की, तू साजन का प्यार है तू साजन का प्यार है जितना मेरा हक है उनकर, तेरा की अधिकार है तू साजन का प्यार है ना कोई मेरा हक है उनकर, ना कोई अधिकार है तू ही सुहागन है ताजन की, तू ही उनका प्यार है तू ही उनका प्यार है इस बहलीज को पार न करनम, वर न हजब हो जाएगा इस बहलीज को पार न करनम, वर न हजब हो जाएगा हरा हरा ये घर बहना बिल आग लगे जल जाएगा तू नहीं तुल से इस आगन की, तू तु दखर की बहार है तू साजन का प्यार है पानी पर पूले से बनी और मित गई वो तस्वीप हूँ पानी पर बूले से बनी और मित गई वो तस्वीर हूँ मालिक भी लिख कर रोया है मैं सी तकदीर हूँ मैं गाली से चूटी पाती मेरा करना द्वार है तू ही उनका प्यावार है मां वो कर भी बेटी को मां से जुदा करती है मां वो कर भी बेटी को तुम मां से जुदा करती है तूल से पचकर की आखों में क्यूं साजन बरती है ये पूजा का तूल है तबनी प्यार का उपभार है तू साजन का त्यार है लाट जापने घर तू मुझे अधी आरों में खो जाने दे लाट जापने घर तू मुझे अधी आरों में खो जाने दे मैं रस्ते की धूल हूं मुझे को रस्ते में रह जाने दे काटों से खुश्बू की चाहत करना तो बेकार है तू ही उनका प्यार है काटों से खुश्बू की अधी आरों में खुश्बू राम राम के लापे अधी तू राम राम कहना एक तू, अंद में लाडनी बेला राम राम कहना एक तू, अंद में लाडनी बेला जिस धरिकों मैं छोड़ चली में तुछे उसी में रहना हाथ जोड़ कर ही बिन दी ही मत कहना इनकार ने तू śजन लि他 यहे रेzahlए तू śजन लाप्यार आए जै, ड्यार आए तू śजन लार आए प्यक्ष मने, यह कर YE किया तुमने कि अगली ख़र चोड़कर जा रहे थी क्या मैंसे जा रहे थी अमेद जल्दी करो रुकमनी को हस्पिनल ले चलते हैं नहीं शाम मुझे इश्वर के शन में जना है लेकल लेकल पहले तुम हो रहा था एक वादा कराओ कैसा वादा रुकमनी शाम मैंने तुमसे कहा था ना तुम्हार कसी मेरी अर्थी निकले के रुकमनी लेकिन मेरी अर्थी तब निकालना जब तुम और रात था समाज और कानून के ठेकेतारों के सामरी रात वेरी लिलो और वो साम मैं रात को तुम आरे पत्ने माल ले राट लेकों तुम्हारे बेठी are रुक मनी, रुक मनी, रुक मनी शरम, आता करो रुक मनी मुझे मुक्र नहीं मिलेगी शरम आता करो हाँ, रुक मनी रादा रुक मनी भुटे वोले, ना भी झाय्टो झाले, प्सली पार फीरा, लगनेUh झाल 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 प्राम राम के लाखे अग तो अंत में लाड निवेना जिस थरिंदू मैं छोड चली में तुछे उसी में लेना हाथ जोड करें बिन दें मत कहना इनकार है तू साजन का प्यार है